आज भारत में टाइल्स का निर्मान बड़ी तेजी से बढ़ रहा है और वो दिन दूर नहीं जब टाइल्स का बाजार भारत पर पूरी तरह से चा जाएगा भारत में टाइल्स का बाजार बहुत ही उन्नत हो चुका है ये है भारत में टाइल्स बनाने की एक अत्याधुनिक फैक्टरी यहां की भट्टी अपने आप में अनोखी है करे उनुद्रे ल olduğ ये येुट्टी आप चुका से वित्वर हैं दूप में लिए मẹं भीटkich इस में लिए κα Brus 59 भीटीन इस इस अर फो चूे में लिए अनलाइता इस भूनीan इससे बमनावेज सीनने अभाइब टोच्छ बहुं। इस अपरकेश बहुंना घंट मार्टक्ट मेब। इस सब्क्राइब है टुकता फिर दिपनावा इसकाटनी यह जज अडिक्टारी इस सब्सक्राइब कर दोग दिए अच्छें पिस जडूब आव और लगा है यहां के production line भी विशुव स्थरीय है and the first production side raw materials is the solid foam then raw material we put in the ball इमेह सकते अक्वार इमेह एक्डर Buddhist मारे कि अन्हकरते अे कि स्ड़ी से अन्हarted 3 घए जार उन्हेय थे दिखी लिखी उन्हें ग्रविखimer और एक स्वन करी फुर्प गव्हाथ ​​ ajudar सकतेशिक थार प्रफ आक की से मड़ोगों टाइी झें आ झाले को साधियर एक से जाजिक्ट टाइ चाने इंड़र इन आ्ने ऍ mooiडर के ऐसकनते नड़र वाग अगे बैडिकाश प्रट्रिया में सबसे पहले पाउडर को हाई प्रेशर से तबदील किया जाता है इसके बाद टाइल्स की शेप में कटिंग की जाती है इसके बाद इसमें विद्यमान मॉइस्चर को निकाला जाता है फिर इस पर ग्लेज की कोटिंग की जाती है ग्लेज की कोट चढ़ाय जाने के बाद इन टाइल्स पर डिजिटल प्रिंटिंग होती है फेरियर तयार टाइल्स भट्टी में पकाने के लिए भेज दी जाती है ये स्वताहत एक हजार से बारा सो डिक्री सेलसियस पर पक कर बाहर निकलते हैं आखिर में टाइल्स की घिसाई की जाती है जिसे इनका सही स्वरूप निकल कर सामने आ जाता है आज केवल फ्लोर टाइल्स ही नहीं बलकि दीवाद और एक्स्टेर टाइल्स भी बनाई जा रही है अब भारत श्लेम या पीपर निकलते हैं पर टाइल्स बनाने की बात कर रहा है इतना ही नहीं यहां बनने वाली टाइल्स भारी मात्रा में विदेश भी भेजी जा रही है अगले आने वाले पांच सालों में हमारे नए पांच प्लांट और आए उसके बारे में हमारी प्लानिंग है अगर हमारे नई प्लान्ट आएंगे तो हमारा टर्नोर बी बढ़ेगा, हमारा प्रोफिक बढ़ेगा, यह हो गया वनटरी गोडुज। दूसरा हम मॉनेटरी के अलावा हम सोसाइटी के लिए भी सोचते हैं, अगर हमारे लाए पांच प्लांट आएंगे तो तक्रीमन दो हजार लोग डायरेक्ट और इंडायरेक्ट दोनों तरिके से जुड़ेंगे, जो हम सोसाइटी को दे रहें, डायरेक्ट का मतलब जो हमारे जो कर्मचारी जो हमारे परिवार के मंबर कडिंगे, दूसरा इंडायरेक्ट में ट्रासबोटेशन का बीजनेस, जो हमारी टाइल्स आती है, रनब टरिल जो बंके फिनिश जाता है, वो सारे इनडायरेक्ट हमारा इप्लॉमेंट जेनरेशन करता है, अभी इसका मार्केट अभी जश्ट स्टार्ट हो रहा है, अभी हम मार्केट में आएंगे, मार्केट हमेशा दीरे दीरे डेवलप होता है, आज से 20 साल पहले हम टाइल्स के बारे में इतना कुछ जनकारी नहीं थी, आज देखें, अन्य गलग पड़की टाइल्स आ रही है, बड़ी साइस की आ रह होती है, आज भारत का टाइल्स बाजार ना सिर्फ तेजी से बढ़ रहा है, बलकि मॉडनाइज भी हो रहा है, और ये पूरे विश्व में अपनी मांग को बढ़ा रहा है,